आज मैं आपसे पानी पूरी का एकदम चटपटा एंड तीखा पानी की रेसिपी शेयर करूँगी। हम इसे एकदम मार्केट जैसे जो ठेले वाले होते हैं ना, उसी की तरह हम इसका पानी बनाएँगे। बहुत ही आसान तरीके से ये घर पे बन जाता है।
तो फ्रेंड्स, मैं हूं निलिशा और स्वागत है आपका Nilisha's Kitchen में। आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो प्लीज मेरे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर करिएगा और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और पास में दी हुई बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
panipuri ka pani बनाने के लिए मैंने मिक्सी जार में थोड़ा सा धनिया पत्ती है ना वो ली है, उसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैंने छः से सात ग्रीन चिली ली है, आप चाहे तो अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने दो से तीन अदरक के टुकड़े इसमें ऐड करे हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे पीस लेंगे। ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है। अब हम इस मिक्सचर को एक बाउल में खाली कर लेंगे। अब मैं इसी मिक्सी जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे अच्छे से मिक्स करके इसमें डाल दूँगी ताकि जो हमारे आसपास की जितनी भी चटनी है वो इसमें ऐड हो जाए। और अब हम इसमें थोड़ा सा मैंने हाफ कप इतना पानी और ऐड करा है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले के लिए मैंने इसमें वन फोर टी स्पून इतनी हींग ली है, हाफ टी स्पून इतना काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून इतना पिसा हुआ भुना हुआ जीरा लिया है, हाफ टी स्पून इतना काला नमक ऐड करा है, हाफ टी स्पून इतना सेंधा नमक एंड हाफ टी स्पून इतना सादा नमक जो हमारा नॉर्मल नमक रहता है वो लिया है। अब मैं इसमें वन टीस्पून इतना चाट मसाला ऐड करूँगी। आप चाहे तो पानी पूरी का मसाला भी ऐड कर सकते हैं, पर हम इसे विदाउट पानी पूरी के मसाले से बना रहे हैं तो मैंने चाट मसाला ऐड करा है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अब मैं इसमें वन नींबू का रस निकाला था, एक नींबू का, वो इसमें ऐड करा है और मैं इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड करूंगी, वन टीस्पून। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड करिए, नहीं तो कि नहीं ऐड करिए। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब गाइस आप चाहे तो इस पानी को छान भी सकते हैं और अगर आप दरदरा चाहते हैं तो इसे नहीं भी छानिए। तो ये हमारा पानीपुरी का मसाला रेडी हो गया है। अब मैं इसमें बूंदी ऐड करूंगी। ये जो बूंदी है ये मैंने घर पे ही बनाई है, तो आप इसकी भी रेसिपी चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, मैं इसकी भी रेसिपी आपसे शेयर करूंगी। अब हम इसमें थोड़ी सी बूंदी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गाइस हमारा एकदम चटपटा एंड तीखा पानी रेडी है। आप चाहे तो इसमें ठंडा करने के लिए आइस क्यूब भी ऐड कर सकते हैं। तो अब मैं एक पानी पूरी लूंगी और गोलगप्पे को मैं फोड़ के इसमें पानी ऐड करके टेस्ट करूंगी।
गाइस बहुत ही यम्मी पानी हमारा बना है। तो आपने देखा होगा कि एकदम ठेले वाले स्टाइल पानी पूरी हम इजीली घर पे बना सकते हैं। तो गाइस आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं गाइस हम नेक्स्ट न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।